दोस्तो एगा फिर से आपका स्वागत है हमारी वीटियों में फ्रेंड्स इस तस्वीर में चीन के सबसे अमीर व्यक्ती जैक मा है और उनके साथ जो महिला है भई उनका नाम है टोन वेन हॉंग उन्होंने जैक मा की कंपनी अली बाबा को वर्ज 2000 में एक रिसेप्शनिस्ट के रूप में जोइन किया दोस्तो तक्रीबन हर कंपनी फाइनेंस के लिए अपने शेर्स पबलिक करती है जिससे भई उसके पास पैसा है और वो अपनी कंपनी को बढ़ा सके जैसे कि फेस्बुक ने 2012 में किया रिलाइंस ने 1977 में किया और एपल ने 1980 में किया शुरुआती दिनों में जैक मा ने शेर्स अपनी टीम के साथ बाटने का फैसला किया उन्होंने रिसेप्शनिस टोन वेन हॉंग को अपनी कंपनी के 0.2% शेर्स दिये और कहा जब हमारी कंपनी पबलिक होगी तब ये 0.2% शेर्स की कीमत 100 करोड होंगे भई जैक मा ने बस उनसे इतना ही कहा कि तुम इस कंपनी को छोड़ना मत फिर देखना हम कैसे इस कमरे से बढ़ा करके पूरी दुनिया में ले जाएंगे टौंग ने सालों इंतिजार किया पर अली बाबा पबलिक नहीं हुई फिर 2004 में टौंग वेन हॉंग ने जैक मा से पूछा हमारी कंपनी पबलिक कब होगी तब जैक मा ने एकदम धीरश से कहा जल्ट उन्होंने 2006 में फिर से पूछा सर हमारी कंपनी पब्लिक कब होगी जैक मा ने फिर से वही जबाब दिया जल्द वही देखते ही देखते वर्ष 2014 आ गया टून वैन होंग को कंपनी से चुड़े हुए 14 वर्ष हो चुके थे अभी तक कंपनी पब्लिक नहीं हुई और ना ही उनको 100 करोड मिले पर 14 सितंबर 2014 के दिन अली बाबा नियॉक स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट होई 19 सितंबर के दिन अली बाबा का मार्केट वैल्यू 12 लाग करोड रुपए हो चुका था जो एमाज़ोन और इबेगर मार्केट कैप को मिला कर भी जादा था टून वेन हॉंग जिसने अली बाबा एक बतोर रिसेप्शनिस्ट जॉइन की थी भाई वो आज अली बाबा का पार्टनर है और अली बाबा की सबसेट्री कमपनी केनियों की चेर मैन है सालों वेट करने के बाद कमपनी के दुख सुक में कमपनी के साथ रहकर टॉन को फाइनिली उनकी मेहनत और सबर का फ़ल मिला उनके 0.2 परसेंट अब 100 करोल नहीं बलकि 25 करोल रुपए बन चुपे थे आज की तारीक में दोस्तों अली बाबा का मार्केट कैप 587 बिलियन डॉलर्स है यानि वेन हॉंक के शेर्स की कीमत अब 8,000 करोल रुपए हो चुकी है दोस्तों क्या आप किसी कमपनी में 14 साल तक काम कर सकते हैं जब आपकी कमपनी का मालक रात देन बिना थके महनत करता है तो भई आप कौन होते हैं कमपलेंट करने वाले जैक माने अली बाबा के सकस्स के पीछे का राज भी बताया उन्होंने कहा अली बाबा के कामयाब होने के पीछे कारण है कि हमारी कमपनी में काफी महिलाएं काम करती है हमारी कंपनी में लगभग 45% महिलाएं हैं अगर आप कोई कीसवी सदी में कामयाब होना है तो दूसरों को सशक्त बनाएं अगर कंपनी चलाते समय आप खुद से ज्यादा अपने कर्मचारियों का ख्यार रखते हैं तभी आप कामयाब होंगे मैंने औरतों में खुबी देखी औरतों को जब आप सम्मान दे उन्हें उनके काम से सही सुधाएं दे तो वो आपकी कंपनी में आप से भी बहतर काम करके दिखाती हैं दोस्तों टॉंग वेन होंग की कहानी आप तक साज़ा करने का तातपर ये है कि अगर आप निश्चित हैं कि कुए में पानी है तो दस साल दस अलग-अलग कुए को खोदने से अच्छा है उसी कुए को खोदें शायद नौवर्श आपको दिक्कतों से जूजना पड़ें पर दसवे साल आपकी सारी मेहनत सारे त्याग सफल जरूर होंगे बस सबर रखें क्योंकि आप तो जानते ही हैं सबर का फल जी मीठा होता है दोस्तों वीडियो कैसी लगी प्लीज हमें कॉमेंट करके बताईएगा संग में हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेर कीजिएगा आप से फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक क्लिए गड़ बाई टेक केर